नमस्ते, आईए आज के चमतकारों को सुनने से पहले कलकी के प्रकटित भूत को देखते हैं जैसे जैसे आंकलन कम होता जाता है, प्रेम बढ़ता जाता है और अब आज का पहला चमतकार, एहम्दाबाद से मैं अनुराधा चंदरशेखर हूँ एकम ध्यान में दीखशांत होने के बाद से मेरे रोम रोम से निरंतर दिवय रोश्नी मेरे सोल सरकल की ओर जाती महसूस होती है जिसमें सभी भक्त और दुनिया के बाकी लोग भी शामिल है जबसे मैंने प्रीता जी और क्रिशना जी से ये शब्द सोल सरकल सुना है मुझे ये लगता ही नहीं कि कोई मेरे सोल सरकल में नहीं है मैं किसी भी मनुश्य या किसी भी और प्राणी को अपने सोल सरकल के बाहर देख ही नहीं सकती मुझे सब चाहे वो आतंकवादी हैं, हत्यारे हैं, बलातकारी हैं, सभी सरकल में ही दिखते हैं मैं जब भी दीख्षा भेजती हूँ, तो इन सभी नकारात्मक लोगों को प्रेम सहित सीने से लगा रही होती हूँ ये सब तब से हो रहा है, जब से मैं प्रक्रियाओं के लिए एकम गई, इस प्रेम और अनुग्रह के लिए धन्यवाद कल की और अब दूसरा चमतकार, चेन्नई से मैं श्री विद्या राजेश हूँ, कुछ साल पहले मुझे कुछ इस्त्री रोग संबद्धी समस्या हो गई थी, इस कारण तीन से चार साल तक मैं दवाईयां ले रही थी, एक बार मैंने नेमम में आरोग्य पूजा में भाग लिया प्रार्थना करने के बाद मुझे अत्यधिक आनंद की अनुभूती हुई, उसके बाद साथ हफ्ते तक मैं लगातार शक्तिशाली आरोग्य पूजा में भाग लेने के लिए नेमम जाती रही दिव्य उपहार स्वरूप मेरा शरीर पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गया है, अब मैं कोई दवाई नहीं लेती, कल की को आभाग